आज गुरु नानक जी की जयंती, गुरु पर्व के अवसर पे आप सब लोगों को, देशवासियों को, दिल्ली वासियों को, दुनिया के सभी लोगों को बहुत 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 बधाइयाँ। गुरु नानक जी का सबसे बड़ा संदेश एक ही था, मानव सेवा, कि हमें आ, लोगों की अपने तन मन धन से पूरी तरह से सेवा करनी है। हमारा पूरा जीवन दूसरों की सेवा के लिए समर्पित होना चाहिए। आज हमारे देश के किसान दिल्ली और हरियाणा के बॉर्डर पे, दिल्ली यूपी बॉर्डर पे बहुत मुसीबत में हैं। वहाँ पे आके पिछले पाँच छः दिनों से अपनी मांगों के लिए केंद्र सरकार से बात करने के लिए वहाँ पे बैठे हुए हैं। मैं सोच रहा था इतनी ठंड में जब हम लोग अपने घरों के अंदर हमें इतनी ठंड लग रही है, हमारे किसान भाई रात भर आसमान के नीचे इतनी ठंड में कैसे सोते होंगे, इतनी मुसीबतें झेल रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि जल्द से जल्द केंद्र सरकार उनके साथ बात करके उनकी समस्याओं का समाधान निकालेगी। आम आदमी पार्टी के सभी कार्यकर्ता, सभी एमएलए, सभी लोग उनकी सेवा में लगे हुए हैं। मैंने सभी को बोला है कि वो पूरी तरह से उनके खाने के लिए, उनके आ, मेडिकल के लिए, उनको जिस तरह की भी से पानी का, टॉयलेट का जो भी ज़रूरत है उनको पूरा करें। इस मौके पे, आज गुरु पर्व के मौके पे मैं सभी दिल्ली वासियों से भी अपील करता हूं कि हमारे बॉर्डर के ऊपर जो किसान आए हुए हैं, आपकी जो भी आपसे बन पड़ता है आप उनकी पूरी तरह से सेवा कीजिए। ये किसान हमारे किसान हैं, हमारे देश के किसान हैं, और जिस देश का किसान दुखी है वो देश कैसे आगे बढ़ सकता है। तो हमें पूरे तन मन धन से अपने किसानों की सेवा करनी है और मैं उम्मीद करता हूं कि जल्द से जल्द केंद्र सरकार किसानों की सभी मांगें मांगों पे गौर करेगी, उनकी मांगें मानेगी और उनके दुख दूर करेगी। नमस्कार।